खटमल एक ऐसी समस्या है जो हमें सोने भी नहीं देती और अगर काट देती है तो बस बीमार हो जाते हैं। तो ऐसी चीज़ को हमें जड़ से हटाना चाहिए। अब जब कोई चीज़ गुस्से से नहीं जाता है ना, तो उसे हम बड़े प्यार से खिलाएंगे और लड्डू खिलाकर इसे बिल्कुल भगाएंगे। चलिए देखते हैं कैसे लड्डू बनाते हैं उनके लिए।
खटमल के लिए हम लड्डू बनाने तो चल रहे हैं, उन लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए क्या वो देख लेते हैं।
और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। सबसे पहले आपको इस लड्डू बनाने के लिए वो बर्तन चुनना होगा जो आपके नॉर्मल बर्तनों से अलग हो। तो सबसे बेस्ट होता है आप कोई भी पेपर ले लो, पन्नी ले लो या डिस्पोजेबल ले लो जिसे आप फेंक सको। फर्स्ट इंग्रेडिएंट जिसको मैं डाल रही हूँ ये है कैरम बोर्ड पर डालने वाला हमारा जो पाउडर होता है, प्लेन सा होता है, जिसे हम बोरिक पाउडर कहते हैं। और ये जो है चिकना होने की वजह से हम इसको ना अच्छे से गूंथने में, बाइंडिंग में ये काम लाएंगे। अब ये दो चम्मच मैंने बोरिक पाउडर ले लिया है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी दो छोटे चम्मच सर्फ, सर्फ जिससे हम कपड़े धोते हैं। अगर आपके पास सर्फ ना हो किसी भी कंपनी की तो आप लिक्विड डिश वॉश जो होता है ना, जिससे हम बर्तन वगैरह साफ करते हैं या कपड़े धोने में डालते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। एक आध चम्मच अगर आप वो डाल देंगे तो आपको अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या कम पड़ेगी, क्योंकि वो लिक्विड होगा तो उसी से ही वो लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। अब इसके बाद जो तीसरा इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ वो है मिर्ची। जी हाँ, मिर्ची, जो नॉर्मल मिर्ची होती है ना, जो तीखी वाली मिर्ची हम खाते हैं खाने में, वही मिर्ची एक से डेढ़ चम्मच डाल दीजिए। एक से डेढ़ चम्मच डाल दीजिए इसमें नमक। नमक डालने के बाद यहाँ मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि अगर हमारे पास ये बोरिक पाउडर ना हो तो आप क्या कीजिए, नॉर्मल मैदा या कॉर्नफ्लोर ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा एक चौक का पाउडर डाल दीजिए। ये लक्ष्मण रेखा के नाम से एक चौक आता है जो कि कीड़े, मच्छर, चींटियों को बिल्कुल घर से बाहर कर देता है। कहीं भी आप आसपास चींटी देखो ना, अगर आपने लक्ष्मण रेखा को खींच दिया, बस चींटियां वो क्रॉस कर ही नहीं पाएंगी। तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसको आप थोड़ा चूरा करके कूट के आप मैदे के अंदर भी डाल देंगे तो आपका काम हो जाएगा। ये देखिए, ये हम धीरे धीरे जो गूंथ रहे हैं ना, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, इससे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर पाओगे। अब ये मिश्रण ऐसा हो गया है कि हम इसके लड्डू बना सकते हैं। आप इन लड्डुओं को बच्चों से दूर रखिए और मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगी कि आप कैसे रखें कि आपके मच्छर भी भागें, आपके खटमल भी चले जाएं और किसी को नुकसान भी ना हो।
अब बारी आती है, सबसे पहले अगर आपके पास स्पेस है, आपको धूप वगैरह आती है, तो जहां पर खटमल आपको लगता है, वो सोफा हो, पलंग हो, जो भी हो, उसको आप धूप दिखा दीजिए। एक दो दिन की धूप दिखा दीजिए और कैरोसिन से उस पर आप ना स्प्रे कर दीजिए, तो खटमल छूमंतर हो जाएंगे। मर के निकलेंगे या जिंदा बाहर भाग जाएंगे, पर भागेंगे जरूर।
अगर ये व्यवस्था नहीं है, आपके पास धूप नहीं आती या उस पलंग को आप नहीं निकाल सकते, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, उसके लिए ये उपाय करेंगे। लेकिन इस उपाय को करने के लिए आपको हाथों में ग्लव्स पहनने होंगे और ग्लव्स पहनने के बाद ही इन लड्डुओं को तैयार कीजिए, थोड़ा सा ड्राई कीजिए और फिर इसे डालिए, फिर देखिए इनका कमाल।
और ये सारा काम मैंने ग्लव्स पहन के काम किया है, आप भी इसी तरीके से कीजिए। ग्लव्स नहीं है तो हाथों में पन्नियाँ डाल दीजिए, जिससे आपके हाथों को भी एक साथ सारी चीज़ें मिक्स होके नुकसान ना करें। ऐसे छोटे-छोटे बॉल्स बनाइए बिल्कुल लड्डुओं की तरह। इसी तरीके से ढेर सारे लड्डू बना के आप थोड़ी देर के लिए दस पंद्रह मिनट उन्हें ड्राई होने दीजिए।
अब आधे एक घंटे में मैंने इनको ड्राई कर दिया है। अब मैं बताती हूँ कि हमें किस किस जगह डालना चाहिए। जैसे कहीं भी हम पलंग पे बैठते हैं, सोफे बैठते हैं, कभी खाते हैं पीते हैं, कुछ खाना रह जाता है, उसकी वजह से ये पनपते हैं, तो वहाँ पहले पूरी सफाई कर दीजिए। हो सके तो पॉसिबल हो तो आप स्प्रे भी कर दीजिए। स्प्रे करने के बाद ये आप लड्डू रख दीजिए। आप देखेंगे थोड़े ही दिनों में ये ऐसे लड्डू इफेक्टिव हैं कि आपके खटमल छूमंतर हो जाएंगे।
अब मैं आपको बताती हूँ, ये खटमल वैसे तो कहीं से भी आ जाते हैं, पर हमें कोशिश करनी चाहिए घर में पलंग या सोफे जहाँ भी हम खाते भी पीते हैं, बैठते भी हैं, तो बच्चे कई बार ये खाने पीने का सामान भी गिरा देते हैं, जिससे ये मच्छर मक्खी कुछ ज़्यादा ही हो जाते हैं। तो सबसे पहले उसको आप साफ़ कीजिए। साफ़ करने के बाद कोनों कोनों में इस तरीके से इन लड्डुओं को फंसा दीजिए, जैसे उन्हें मिल जाए ये खाना और हमारे बच्चों को भी नुकसान ना हो। और ये सारा काम जो आप कर रहे हैं बच्चों को दिखा के कभी ना करें। ये लड्डू डालने के बाद आप इस खटमल की समस्या से बिल्कुल छुटकारा पा लेंगे। यकीन कीजिए, आप एक बार डालिए, आठ दस दिन बाद दोबारा लड्डू डाल दीजिए, आप देखेंगे कि ये धीरे धीरे कहाँ गायब हो गए पता ही नहीं चलेगा। बहुत ही इफेक्टिव है ये लड्डू, आप बनाकर देखिए और यूज़ कीजिए। बच्चों के सामने बिल्कुल ये काम मत कीजिए। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं बच्चों, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं।